Friends, welcome to my channel Maverick Guru. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Neet 2021 में आपको किस तरह से कंपटीशन फेस करना पड़ सकता है। दोस्तों, नीट इतना ज़्यादा कॉम्पिटिटिव ईयर बाय ईयर क्यों हो रहा है? आप में से जो फ्रेशर हैं वो ध्यान से ये वीडियो देखें, जो ड्रॉपर्स हैं एक दो साल जिन्होंने ड्रॉप किया उन्हें पता होगा कि किस तरह से कॉम्पिटिशन एनुअली बढ़ रहा है। इसका कारण क्या है ये भी हम बात करेंगे और साथ ही साथ ये भी कोशिश करेंगे कि पहले आपको क्या फ़ायदा था, मीन्स जब आप कम स्कोर पे सीटें ले लेते थे, अब आपको क्या नुकसान है जब आपको ज़्यादा स्कोर करना पड़ रहा है। पूरा डिटेल में बात करेंगे दोस्तों। उससे पहले फर्स्ट टाइम चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों, तीन चार साल पहले की अगर मैं बात करूँ तो 2016-16 में जो बेस स्कोर होता था जिस पे लगभग कुछ एक स्टेट को छोड़ के सभी स्टेट में सीटें मिल जाती थी, वो 500 मार्क्स था। 530 हुआ, 550 हुआ, 570 हुआ, उसके बाद जाके ये 600 मार्क्स 2020 में हुआ। उसमें भी 600 मार्क्स पे बहुत सारे स्टेट में, यूपी हो गया, राजस्थान हो गया, केरला हो गया, दिल्ली हो गया, यहाँ पे सीटें नहीं मिली थी स्टेट में गवर्नमेंट की, और बहुत सारी स्टेट में सीटें मिली भी थी, लेकिन जो बेस स्कोर था वो हमारा 600 के अप्रॉक्स पहुँच गया था। मीन्स चार साल के अंदर 100 मार्क्स का इंक्रीमेंट हो गया। तो इसका कारण क्या है दोस्तों? सबसे पहला कारण ये है कि नीट का जो पेपर पैटर्न है वो मीन्स जिस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो थोड़ा सा उसका लेवल जो है वो गिरा है, जिसकी वजह से जो कैंडिडेट्स परफॉर्म करते थे वो और अच्छा परफॉर्म करना शुरू कर दिए। इसके अलावा दोस्तों दूसरा कारण जो मुझे लगता है वो ये है कि नीट के एग्ज़ाम में नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स भी बढ़ गए हैं, क्योंकि नीट केवल और केवल एमबीबीएस के कोर्सेज़ के लिए नहीं होता है एग्ज़ाम, इसमें बीडीएस के लिए भी होता है, साथ ही साथ आईयूएस के लिए, एआईपीबीटी के लिए बहुत सारे कोर्सेज होते हैं। तो इसका लेवल जो गिरा है उसका कारण यही है कि गवर्नमेंट की ये प्लान है कि ठीक है, क्योंकि एक ही कोर्स के लिए नहीं होता, तो जो मिनिमम कट ऑफ मार्क्स होता है वो कैंडिडेट्स क्वालिफाई कर लें, जिससे कि वो एडमिशन ले सकें अपने मनचाहे कॉलेजेस में। तो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो होता है fiftieth percentile, fortieth percentile, forty fifth percentile, वो कैटेगरी वाइज होता है। तो उसको मैक्सिमम कैंडिडेट्स पास कर सके नीट के एग्जाम को, इसलिए उसका लेवल थोड़ा सा ड्रॉप किया गया। और साथ ही साथ दोस्तों इसका और रीज़न ये भी है कि हर साल जो ड्रॉपर्स होते हैं वो नेक्स्ट ईयर के एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट करते हैं। मीन्स ड्रॉपर्स के साथ तो एडवांटेज होता है कि ठीक है, हाँ उन्होंने एक साल की या दो साल की मेहनत की हुई है, और फिर जब वो नेक्स्ट ईयर में आते हैं तो वो बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, जिससे कि वो भी एक कारण है कि स्कोर अच्छा जाने का, कट ऑफ अच्छा होने का। तो ड्रॉपर्स भी इसमें बहुत बड़ा फैक्टर है।
है दोस्तों। और साथ ही साथ स्टूडेंट्स ने अब बहुत अच्छा मीन्स परफॉर्म करना शुरू कर दिया, क्योंकि सभी ये सोचते हैं कि हमको किसी तरह से गवर्नमेंट कॉलेज मिले, तो सबका यही सपना होता है दोस्तों। तो इस समय जो जितनी अच्छी मेहनत कर सकता है वो उतनी अच्छी मेहनत करता है, क्योंकि वो सोचता है कि ठीक है ये ड्रॉप से अच्छा है कि उसे किसी गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिल जाए। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। 2021 में आपको और भी कंपटीशन फेस करना पड़ सकता है, क्योंकि 2020 में बहुत सारे ऐसे ड्रॉपर्स थे जिन्होंने 600 मार्क्स 620 मार्क्स तक स्कोर किया, उनको सीटें नहीं मिली है। दिल्ली के हो गए, केरला के हो गए, राजस्थान के हो गए, जिनको जिनका मनचाहा इंस्टीट्यूट नहीं मिला है, यूपी के हो गए, बिहार के हो गए, बहुत सारे स्टेट के कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने 600 प्लस स्कोर किया। मीन्स पहले आपके साथ एडवांटेज ये होता था दोस्तों कि ठीक है आपने बायोलॉजी में ठीक है 300 प्लस मार्क्स ले ले लिए, केमिस्ट्री में आपने 140 कर लिए, और अगर आप फिजिक्स में आपका वीक है 75-80 मार्क्स भी कर लिए तो आपका सिलेक्शन हो जाता था। लेकिन अब ऐसा नहीं रहा। जिस तरह से स्कोर किया पिछली बार तो बहुत सारे कैंडिडेट्स ने पूरे पूरे मार्क्स किए आ, कई सारे सब्जेक्ट्स में, बायोलॉजी में स्पेशली बहुत कैंडिडेट्स ने 360 आउट ऑफ 360 किया। तो कहने का मतलब ये है कि अब आपका ये टारगेट नहीं है, वीक पोर्शन वाला हिसाब नहीं रह गया है। मीन्स अब आपको ये सोचते हैं कि ठीक है फिजिक्स वीक है तो काम चलेगा, नहीं चलेगा, फिजिक्स वीक है फिजिक्स को भी स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। 140 150 का टारगेट फिजिक्स में भी रखो अगर अच्छा इंस्टीट्यूट चाहिए, जाना मीन्स अच्छा खासा इंस्टीट्यूट चाहिए, बाकी तो इंस्टीट्यूट्स आपको मिल सकते हैं, लेकिन अपना मनचाहे इंस्टीट्यूट चाहिए तो फिजिक्स में आपको 140 150 मार्क्स आपको करने ही करने मिनिमम। और इसी तरह से बायोलॉजी का दोस्तों 340 350 के करीब मार्क्स आपको करने हैं। इसी तरह से केमिस्ट्री में 160 170 मार्क्स करना ही करना है। तो अच्छा स्कोर लाना है तो फिजिक्स को भी स्ट्रॉन्ग करना है, केमिस्ट्री को भी स्ट्रॉन्ग करना है, बायोलॉजी को भी स्ट्रॉन्ग करना है, सब पे पूरी मेहनत करनी है। अब वो ज़माने लग गए दोस्तों जब आप सोचते थे कि एक पोर्शन मेरा वीक है उसमें कम मार्क्स आ जाएंगे तभी सिलेक्शन हो जाएगा, वो अब नहीं रहा। आप ड्रॉपर्स से पूछ लीजिए, उन्होंने बहुत अच्छा स्कोर करने के बावजूद भी उनको सीटें नहीं मिली हुई, मीन्स कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा है। और 2021 में और भी कॉम्पिटिशन आपको फेस करना पड़ेगा, खासकर जो न्यू कमर्स हैं, मीन्स जो पहली बार एग्ज़ाम देने जा रहे हैं 2021 में, फर्स्ट टाइम फ्रेशर हैं, उनको बहुत कंपटीशन फेस करना पड़ सकता है। तो अभी से मेहनत स्टार्ट कर दीजिए, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी सब में बराबर मेहनत करिए और सब में इंप्रूवमेंट करिए। और जो टेस्ट सीरीज़ है जो आप सॉल्व करते हैं या ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ करते हैं उसमें टारगेट सेट करिए कि ठीक है हमको सिक्स फिफ्टी या सिक्स सिक्सटी का टारगेट करना है या सिक्स थर्टीन का टारगेट करना है, जितना भी आप टारगेट कर कर सकें कि मतलब वहाँ तक है आप पहुँचें लास्ट टेस्ट सीरीज़ तक कि हाँ यहाँ तक हमें पहुँच जाना है कि एग्ज़ाम से पहले हम ये अपना टारगेट सेट कर सकें। तो कहने का मतलब है कि हकीकत यही है दोस्तों कि नीट का एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव है, डरा नहीं रहा हूँ, अभी बहुत टाइम है, उसमें इंप्रूवमेंट करिए और क्रैक करिए नीट को अपने मनचाहे इंस्टीट्यूट से। That's all, thanks, bye and take.